ठीक है, बहुत धन्यवाद।
ठीक है। rlsp सुप्रीमो upendrakushwaha के लिए एक आज फिर बुरी खबर है। loksabha चुनाव में तो वो बुरी तरह से पराजित हुए ही, आज उनकी पार्टी के दो विधायक और एक विधान पार्षद ने पार्टी को बाय बाय करते हुए JDU में शामिल हो गए, यानी कि JDU विधायक दल के वो सदस्य हो गए। हमारे साथ हैं JDU RLSP विधायक दल के पूर्व नेता ललन पासवान। आइए हम इनसे सीधे बात करते हैं। ललन जी, क्या मामला था, क्यों विधानसभा अध्यक्ष से आप लोग मिले और आप लोगों को विधिवत JDU विधायक दल का सदस्य मनोनीत कर दिया गया?
भाई ये स्पीकर साहब से तो हम लोग हमेशा मिलते हैं, तीन साल से चार साल हो गया, ऐसा नहीं है। हम लोगों का आपको मैंने बताया कि पार्टी खून पसीने से सींच के साथियों ने बनाया था और जिनकी चर्चा करें नाम भी अब चर्चा उचित नहीं लगता है। तो उन्होंने जो हम लोगों के साथियों का गर्दन काटा और जिस तरह से अपमानित किया, तो सारे लोग बगावत में थे, इसलिए तो दो भागों में हुए और हुए, आयोग भी गए, आयोग में जीते भी और जीते भी, और अब तो एक भी नहीं जीते तो उनका काम खत्म हो गया। तो हम लोगों का उद्देश्य था कि इनको रास्ता धराना, उन्हीं का जिनका नाम रख रहे upendrakushwaha जी का, तो रास्ता धरा दिए।
किनको?
और रह गई bihar की विकास की बात, पार्टी चलाने में भी कोई एतराज़ नहीं था, लेकिन अब हम लोग कहें कि अब माननीय nitishkumar अगर कहीं नहीं रहते तब ना बात, जब हम लोग के नेता पहले से, आज नहीं बारह साल पंद्रह साल से लगातार नेता रहे Nitish Kumar जी, और हम लोग से मुलाकात हुई तो कहे कि यार ललन जी आप लोग रास्ता तय करिए, ऐसे भी हम आपके साथ हैं। हमने ना सर, तब हम लोग तो हम लोगों का बात होते रहता था सदन से लेके सब जगह। तो हम लोगों ने विचार किया कि भाई उससे बेहतर है कि bihar का विकास, bihar का निर्माण, bihar की हम जनता का जो मानसिकता है उसके अनुसार से रास्ता। तो उसी तरह से हम लोगों ने आज बैठ के परसों तरसों ही हम लोग कर चुके थे। आज जानकारी आपको आज दी जा रही है। और स्पीकर साहब को हम लोगों ने लिख के दे दिया था कि फैसला पार्टी के साथियों से मेरी बात हो चुकी थी। कहे कि नहीं,
किन किन लोगों ने लिख के दिया है?
हम लोगों ने तीनों एमएलए, मैंने संजीव श्याम जी एमएलसी और सुधांशु शेखर जी, हम लोगों ने तय किया कि नहीं बात रखी जानी चाहिए और हम लोगों ने स्पीकर साहब को मिल के दिया। आज बाइज्जत उसका नोटिफिकेशन, कल मुख्यमंत्री से हम लोगों की बात भी हो चुकी थी और कल आएंगे तो मुलाकात भी होगी। और अब डेट फिक्स करके किस दिन साथियों का जो जमात है वो भी बाइज्जत चली जाएगी। इसलिए
कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री या JDU के केंद्रीय नेतृत्व ने आपको भरोसा दिया है, कहीं मंत्रिमंडल में शामिल होने की भी बात आई है क्या?
देखिए, मैं लगातार बोलते रहा हूँ, कि राजनीति करने का हम हम खासकर हम लोगों का लक्ष्य ये नहीं कि मंत्रिमंडल में शामिल होना, bihar का सेवा करने का लक्ष्य रहा। और ये बात होती तो पंद्रह चौदह में नहीं हो जाता क्या? आज तो मैंने पंद्रह में हो जाता, सोलह होता, सत्रह होता। ये लक्ष्य रहा भी नहीं है, ये शर्त भी नहीं रही। अगर ये शर्त होती तो पहले ही हो जाता। तो इस तरह की कोई शर्त नहीं है और पहले भी शर्त नहीं रही। अगर शर्त होता तो मैंने लगातार बोलते रहा कि भाई मुझे छोड़िए, सुधांशु को करिए, लेकिन ये शर्त नहीं रहा, जमात चलाने की शर्त थी। और जमात का किनारा जिस तरह से उन्होंने पार्टी को, राष्ट्रीय लोक समता पार्टी को जिन्होंने भट्ठादार किया तो जनता ने बैठा बैठा दिया उनको।
अब क्या पूरी पार्टी का विलय करिएगा जदयू में?
समझ देखिए, पूरी पार्टी के साथियों से सब बात हुई है। ऐसे तो जनतंत्र में सबकी अलग अलग इच्छा होती है, लेकिन जो हम लोग की जमात है वो पूरी जमात <clears throat> हमारे साथ जो है, चाहे वो विनोद जी हो, शंभू जी हो, मैंने सब जगह के कितने नाम रखे, जो प्रमुख साथी है नीलिमा सिन्हा जी राष्ट्रीय अध्यक्ष RLSP का, महिला का, कई लोग हैं, तो सभी लोगों का मन मियाज जो है ठीक है। और Nitish Kumar जी से अभी बेटर कोई रास्ता अभी नहीं है, और bihar का विकल्प Nitish Kumar दूसरा कोई नहीं है। और जो विकल्प बनने का प्रयास करे तो उनका bihar की जनता ने सबक सिखा दिया। तो ऐसे भी पंद्रह साल चौदह साल समता पार्टी को हम लोगों ने जब मसाल था तब से सींचा है। हाँ, कोई बात हुई थी और दलों में मतभेद के सवाल कभी हो जाता है, कभी गलतियां सही हमसे भी हो सकती है, तो उसी सवाल पर कुछ बात हुई थी। लेकिन अब गिले शिकवे नहीं है, Nitish Kumar के प्रति आस्था भी है। और bihar में जैसे देश में <clears throat> Narendra Modi का कोई विकल्प नहीं, bihar में Nitish Kumar का कोई विकल्प नहीं।
ये ये भी है कि loksabha चुनाव खत्म होने के बाद गिरधारी यादव, दिनेश चंद्र यादव के सांसद बनने के बाद दो, दो विधायक की कमी हो जाती जदयू में, एक एमएलसी lalansingh के चुनाव जीतने के बाद, तो इसकी भरपाई आपने कर दी है। लगता है कि ये सब कुछ सोची समझी रणनीति के तहत हुआ है।
जी नहीं, एकदम आपकी इन बातों से मैं कहीं सहमत नहीं हूँ। उनकी भरपाई के सवाल पर कोई सहमत नहीं है। जहाँ एनडीए देश भर में रिकॉर्ड तोड़ दिया आज़ादी के सत्तर वर्षों का, और हमारे जाने न जाने से भरपाई की कोई बात नहीं है। तो भरपाई की बात करिएगा तो भरपाई की बात होती तो हम लोग जो दोनों जीत के आए हैं और संजीव कुमार श्याम जी भी जीत के आए हैं, तो जीत जो परिस्थितियां थी उस समय हम लोग एनडीए के पार्ट थे, तो भरपाई की तब बात होती ना कि उस धारा के थे तब तो।
लेकिन लेकिन सदन की संख्या के बराबर उनकी बात हम कर रहे हैं, तो सदन में जदयू की हैसियत वही की वही रह जाएगी।
जी नहीं, जदयू की हैसियत तो आज कल दो एमपी थी, आज सोलह एमपी है, हैसियत तो बढ़ी है देश में। सत्रह लड़े, सत्रह बीजेपी जीती।
माननीय रामविलास जी छह लड़े छह डिस्टेंशन मैंने उसको कहिए कि डिस्टेंशन है पूरे bihar में, और कोई विधानसभा का कुछ सीटें छुड़ाकर 224 की 227 सीटों पर एनडीए की बढ़त है।
क्या कहा जाए, ललन पासवान ने जो कसम खाई थी upendrakushwaha का कुनबा खत्म करने के लिए, आज वो अपने मिशन में कामयाब हो गए क्या?
हम हमेशा हमेशा मिशन में कामयाब रहते हैं। हम जिधर बढ़िया ले भिड़ते हैं, हम जब तक ढाते नहीं हम छोड़ते नहीं हैं। तो इसलिए हम लोगों को ढा दिए थे, हम लोगों के भाइयों का, साथियों का करेजा पर उन्होंने रगड़ दिया था मुंह, तो साथियों ने मौका का इस्तेमाल किया और हम लोगों से ज़्यादा जनता ने रगड़ दिया। bihar की पब्लिक को, हम जनता को, महान जनता को बधाई दे, देना चाहते हैं कि जिन लोगों के तरीके से ऐसे कुनबे के लोगों को जिन्होंने स्वयंभू नेता थे, वंशवाद जातिवाद के सबसे बड़े लंबरदार थे, उनका कुनबा को ध्वस्त कर दिया, उनको गाड़ दिया धरती में। इसलिए हम लोग उसके पक्षधर हैं और जातीय और वर्ण व्यवस्था इन सवालों पर हम लोग nitish Kumar के समय भी और लोहिया के मानने वाले कर्पूरी के कि जात जात तोड़ो जमात बनाओ, उसके हम धारा के लोग हैं, अंबेडकर के धारा के लोग हैं। इसलिए ये बात कभी पचती ही नहीं थी कि ये बात, ये तथाकथित कुछ लोग जात का डंडा गाड़ के होलरी भांज रहे थे, इनका सब होलरी को bihar की जनता ने ख़त्म कर दिया। इसलिए bihar की महान जनता को बहुत बहुत बधाई हम देना चाहते हैं।
तो ये हैं ललन पासवान और काफ़ी खुश हैं JDU में शामिल होने के बाद। आज इनके मन की मुराद पूरी हो गई है और ये बोल रहे हैं कि upendrakushwaha के किले को हमने ध्वस्त कर दिया है। निश्चित रूप से upendrakushwaha को बहुत बड़ा झटका लगा है और JDU की हैसियत विधानसभा और विधान परिषद में विधायकों की संख्या जस की तस रह गई है। कैमरामैन प्रकाश के साथ अशोक मिश्र, kashish news, patna.